हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास सेवेंथ की आपकी मैथमेटिक्स की वर्कशीट नंबर 27। डेट है आपकी 29 December 2020। आज की वर्कशीट का टॉपिक है आपका data handling Sikkim and Delhi. Start करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका draw the mandala design and complete the given table using tally marks. तो यहाँ पर जो मंडला डिज़ाइन दिया गया है इसे देखकर हमें ये टेबल कंप्लीट करनी है, जिसमें हमें टेली मार्क्स और फ्रिक्वेंसी फिल करना है और इसे रिप्रेजेंट करना है किस पे, बार ग्राफ पे। ठीक है, तो सबसे पहले हम टेबल कंप्लीट कर लेते हैं। तो टेबल में जो फर्स्ट शेप है आपकी ग्रीन कलर की, इसे जब आप काउंट करेंगे इस आर्ट में तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ठीक है, 9 शेप है। तो फ्रिक्वेंसी में आप लिखेंगे 9 और इस टेलीमार्क्स में आप इसे कैसे करेंगे तो 1 2 3 4, ठीक है, 4 करने के बाद 5 हम इस तरह से लिखते हैं तो इसे 5 काउंट किया जाता है और 4 और बना दीजिए आप ऐसे 4, तो हो गया हमारा टेलीमार्क फर्स्ट कंप्लीट। सेकंड है, सेकंड को काउंट करोगे आप ये तो 16 है ये, तो 16 का टेलीमार्क आप बनाएंगे 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, 10 हो गया, 1 2 3 4 5, ठीक है, 15 और एक और बना देंगे तो 16 हो गया। फिर नेक्स्ट शेप है आपकी जो कि 4 है, तो ये 1 2 3 4, ठीक है, और फ्रिक्वेंसी में आप लिख देंगे 4 और सर्कल जो है आपका वो 6 है, तो 6 हम कैसे बनाएंगे 1 2 3 4 5 और एक 6, ठीक है, फ्रिक्वेंसी हम लिख देंगे 6। तो इस तरह से आप अपनी टेबल फिल कर लीजिएगा। फिर आपको एक बार ग्राफ बनाना है, तो बार ग्राफ के लिए सबसे पहले नीचे आप शेप्स ऐसे नीचे शेप लिख देना, फिर शेप ड्रॉ कर देना और ये हमारा वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस, ठीक है। Then हम सबसे फर्स्ट जो हमारा सबसे फर्स्ट जो हमारी शेप थी वो कितनी थी, 9, तो 9 इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे। फिर 16, 16 ड्रॉ कर लेंगे, उसके बाद 4, 4 ड्रॉ, फिर 6, ठीक है। और इसे आप अपनी जो ग्राफ वाला पेज आता है, ग्राफ वाली नोटबुक आती है, आप उस पर ड्रॉ करना तो ये ज़्यादा अच्छे से ड्रॉ होता है, ओके। फिर नेक्स्ट है आपका यहाँ पर जो आपका पैराग्राफ दिया है, Sikkim is the least populous and second smallest among the Indian state, a part of the eastern Himalaya. Sikkim is the notable for its bio biodiversity including alpine and uh, subtropical climate as well as being a host of uh, Kanchenjunga, the highest peak in India, the third highest of on earth. The capital is Gangtok in the south eastern part of the state. तो यहाँ पर दिया गया है कि read our paragraph about Sikkim and prepare a table of vowels. तो यहाँ पर जो आपकी पैराग्राफ दिया है उसमें से हमें काउंट करके, यानी ए कितने हैं, ई कितना है, आई कितना है, ओ कितना है, यू कितना है, ये सारे काउंट करके हमें ये टेबल फिल करनी है, टेलीमार्क बनाने हैं और फ्रिक्वेंसी लिखनी है।
उसके बाद इसके साथ ही सेकंड क्वेश्चन दिया गया है कि write the vowel that appears least and most in the paragraph. तो यहाँ पर सेकंड का हमें आंसर देना है, ठीक है, कि जो वॉवेल सबसे ज़्यादा आए हैं, जो सबसे कम आए हैं, ठीक है, और फाइंड द डिफरेंस, और उसके बाद इनका डिफरेंस फाइंड करना है और इनकी रेंज भी लिखनी है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि write the ratio of frequency of vowel A and I. उसके बाद हमें रेशियो लिखनी है किस किस की, ए और आई की। तो इसे सॉल्व कर लेते हैं हम। जैसे सबसे पहले आप टेलीमार्क बनाएंगे तो यहाँ पर आप एक और कॉलम बनाएंगे वॉवेल, यहाँ पे लिखेंगे आप टेलीमार्क, ठीक है, और यहाँ पर आप लिखेंगे फ्रिक्वेंसी, ठीक। जैसे फर्स्ट है ए है, तो ए जब आप काउंट करेंगे तो टोटल ये है थर्टी टू, ठीक है, थर्टी टू की हम फ्रिक्वेंसी इस तरह से टेलीमार्क बना लेंगे ऐसे, ठीक है। आ, हो गया, ये हो गया हमारे fifteen, then twenty, twenty five and thirty और ये टू एक्स्ट्रा, ठीक है। उसी तरह से हम ई का बना लेंगे ट्वेंटी सेवन, इस तरह से आई का बना लेंगे ट्वेंटी एट, ओ का बना लेंगे फिफ्टीन और यू कितना है हमारा सिक्स। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि लीस्ट कितने हैं हमारे, तो लीस्ट जो सबसे कम है तो यू, यू की जो वैल्यू है आपकी वो सबसे कम है, वॉवेल है वो सिर्फ सिक्स है। मोस्ट कौन सा है, ए, ठीक है, ए सबसे ज़्यादा है थर्टी टू है। अब इनका डिफरेंस निकालना है, डिफरेंस और रेंज एक ही होता है, तो थर्टी टू में से जब आप सिक्स माइनस करेंगे तो आ गया ट्वेंटी फोर। तो कितनी रेंज आई है हमारी ए और मतलब सबसे मोस्ट और लीस्ट की, तो ट्वेंटी फोर रेंज आई है, ओके। फिर रेशियो निकालेंगे ए और आई का, ए और आई का रेशियो आप कैसे निकालेंगे, तो ए है हमारा थर्टी टू और आई है हमारा ट्वेंटी एट, ठीक है। तो थर्टी टू लिखेंगे आप ऊपर, ट्वेंटी एट लिखेंगे नीचे और इसको आप ऐसे कट कर देंगे, ठीक है। तो एट रेशियो सेवन इसका आंसर आ जाएगा, ओके। फिर क्वेश्चन थर्ड है आपका कि Sikkim is India's least populous state which six thousand six lakh ten thousand five hundred seventy seven inhabited according to the two thousand eleven sequence. Historical population of Sikkim is given below in the table. Find the mean and mean and median of population. तो यहाँ पर आपको मीन एंड मीडियन निकालना है जो यहाँ पर पॉपुलेशन दी गई है सिक्किम की, जैसे नाइनटीन फिफ्टी वन की दी गई है आपकी one thirty eight, one sixty sixteen, nineteen sixty one की दी गई है one sixty two, nineteen seventy one की दी गई है टू हंड्रेड टेन, एट्टी वन की आपकी थ्री सिक्सटीन, नाइन्टी वन की आपकी four zero six, two thousand one की फाइव फोर्टी वन और फाइव टू थाउजेंड इलेवन की दी गई है आपकी सिक्स सिक्स इलेवन, ठीक है। तो सबसे पहले हम मीन और मीडियन निकाल लेते हैं। तो मीन और मीडियम मीडियन कैसे निकाला जाता है, तो मीन के लिए आपके जितने भी नंबर्स होते हैं उन सबको हम ऐड कर देते हैं, ठीक है। जितने भी यहाँ पर हमें नंबर्स दिए गए हैं one thirty eight, one sixty two, two hundred ten, three sixteen, इन सबको हम प्लस कर देंगे, ठीक है। प्लस करने के बाद ये जितने नंबर्स होते हैं इनको काउंट करके डिवाइड कर दिया जाता है। इसके बाद हम मीन फाइंड कर लेते हैं। तो मीन फाइंड करने के लिए जो भी हमारे नंबर्स दिए होते हैं उन सबको पहले ऐड कर लिया जाता है और उसके बाद जितने नंबर्स होते हैं उससे हम डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। जैसे one thirty eight, one sixty two, two hundred ten, three sixteen, four hundred six, five forty one और सिक्स इलेवन, इसको आप ऐड करेंगे तो आपका आंसर आएगा two thousand three hundred eighty four. इसे हम डिवाइड कर देंगे सेवन से, क्योंकि यहाँ पे हमारे टोटल सेवन नंबर्स है, one two three four five six seven, ठीक है। तो आप डिवाइड करेंगे तो आएगा three forty point five seventy one, ठीक है। तो ये आ जाएगा हमारा मीन। फिर है आपको मीडियन निकालना है, तो मीडियन के लिए हम सबसे पहले असेंडिंग ऑर्डर में रखते हैं सारे नंबर्स को, तो ये पहले से ही असेंडिंग ऑर्डर में है। तो इसके लिए क्या करेंगे, क्योंकि ये सारे जो हमारे नंबर हैं one two three four five six seven है, तो सेवन हमारा ऑड नंबर होता है, तो ऑड नंबर का इसका फॉर्मूला होता है N plus one upon two, ठीक है। एन की जो वैल्यू होती है, जितने भी हमारे ये नंबर्स होते हैं वो लिखा जाता है, तो सेवन, सेवन प्लस वन, ठीक है, अपॉन टू, तो सेवन और प्लस वन करेंगे आप तो एट आ गया, तो टू से डिवाइड करेंगे तो फोर्थ, यानी कि फोर्थ प्लेस पे हमारा जो नंबर होता है वो हमारा आंसर होगा। फोर आंसर नहीं होगा बल्कि फोर प्लेस पे आप यहाँ से काउंट करेंगे वन टू थ्री फोर, तो फोर्थ प्लेस पे हमारा कौन सा नंबर है, थ्री सिक्सटीन, तो थ्री सिक्स, थ्री सिक्सटीन क्या हो गया, ये हमारा आंसर हो गया। ओके, मीडियन हमारा ऐसे ही निकाला जाता है कि जितने नंबर्स होते हैं उसको हम पहले डिवाइड कर देते हैं, जो हमारी टोटल जो नंबर होते हैं वन टू थ्री इस तरह से काउंट करके फिर डिवाइड कर देंगे। जो प्लेस पूछेगा वो प्लेस, उस प्लेस पे जो नंबर होगा वो हमारा आंसर हो जाता है। फिर क्वेश्चन फोर है आपका, given below bar graph is to represent Delhi and Sikkim. तो यहाँ पर जो आपको बार ग्राफ दिया गया है दिल्ली एंड सिक्किम का, ब्लू कलर से जो आपको ग्राफ दिख रहा है ये दिल्ली का है और रेड कलर से दिख रहे हैं ये सारे आपके सिक्किम के हैं, ठीक है। तो इसमें लैंड एरिया और height above the sea level दिखाया गया है। Average maximum and minimum temperature, give the average of following questions. अब यहाँ पर हमें आंसर्स बताने हैं, give the answers of the following question, write the average temperature of Sikkim. सबसे फर्स्ट में हमें टेम्परेचर, जो एवरेज टेम्परेचर है हमारे सिक्किम का वो बताना है, और सेकंड के आंसर में हमें write the difference of land area in square kilometre, और सेकंड में हमें दिल्ली और सिक्किम दोनों के ही लैंड एरिया के डिफरेंसेस को बताना है किलोमीटर्स में, ठीक है। तो फर्स्ट का जो आपका आंसर आ जाएगा एवरेज टेम्परेचर का वो ये रहा, देखिए थर्टी, जो सिक्किम है हमारा उसका एवरेज टेम्परेचर कितना है, थर्टी डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो आप फर्स्ट का आंसर लिख लेंगे एवरेज टेम्परेचर, ठीक है, तो थर्टी डिग्री सेल्सियस। उसके बाद सेक, जो सेकंड क्वेश्चन है आपका, फोर्थ का सेकंड क्वेश्चन है जिसमें कि डिफरेंस पूछा है सिक्किम और दिल्ली का, तो उसमें आप क्या करेंगे, इसे माइनस कर देंगे, सेवेंटी नाइन्टी सिक्स किलोमीटर, इसको माइनस करेंगे fourteen point eighty four kilometre, ठीक है। तो आप माइनस करेंगे तो fifty six point twelve kilometre हमारा आंसर आ जाएगा। ओके,